हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ़्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर कुछ अपडेट है, उस पर बात करते हैं। कुछ अच्छी खबरें आई हैं और कुछ निराशाजनक खबरें आई हैं। तो सबसे पहले जो अच्छी खबर आई है उस पर बात करते हैं। तो अच्छी खबर ये आई है दोस्तों कि भारत ने पिछले 24 घंटे में जो कोरोना के नए केस रिकॉर्ड किए गए हैं वो मात्र अट्ठारह हज़ार सात सौ पंचानबे हैं। तो पिछले छः महीनों के बाद ऐसा पहली बार हो रहा है कि कोरोना के केस में इतनी भारी गिरावट हुई है, क्योंकि कोरोना की जो दूसरी लहर आई थी उसमें हर 24 घंटे में जो नए केस रिकॉर्ड किए जा रहे थे वो 4 लाख से ऊपर जा रहे थे। तो अब छः महीनों के बाद ऐसा हो रहा है कि बीस हज़ार से कम केस हो गए हैं जो नए केस रिकॉर्ड किए गए हैं पिछले 24 घंटों में, वो मात्र अट्ठारह हज़ार सात सौ पंचानबे। तो ये कोरोना को लेकर दोस्तों अच्छी खबर आई है इंडिया से। अब एक और खबर की बात करते हैं जो काफ़ी निराशाजनक है। कल ही डीजीसीए ने जो नॉर्मल कमर्शियल फ्लाइटें हैं जो सस्पेंड चल रही हैं मार्च 2020 से ही, उसको अब आगे बढ़ा दिया है, उसको 31 अक्टूबर 2021 तक कर दिया गया है, यानी अगले महीने तक उसको सस्पेंड कर दिया गया है। ये हर महीने में होता है, हर महीने की आखिरी तारीख में इस सस्पेंशन को आगे बढ़ा दिया जाता है। इससे आप पर बहुत बुरा असर पड़ता है, आपका बहुत भारी नुकसान होता है। आप यूं समझिए कि अभी जो आ, सस्पेंड हो रही हैं फ्लाइटें, जो फ्लाइटें बंद चल रही हैं, उसकी वजह से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 27 देशों के साथ में एयर बबल एग्रीमेंट किया हुआ है। इसके अलावा वंदे भारत मिशन की फ्लाइटें चल रही हैं, साथ में स्पेशल अप्रूवल के तहत फ्लाइटें चल रही हैं। जो फ्लाइटें बहुत महंगी हैं, आप देख रहे होंगे कि फ्लाइट के टिकट कितने महंगे हैं। जो टिकट आमतौर पर 10 से 15 हज़ार के दरमियान होते थे, उस टिकट की कीमत आज की तारीख में कहीं पैंतालीस हज़ार है, कहीं पचास हज़ार है, कहीं साठ हज़ार है। अगर आप कुवैत का टिकट देखेंगे तो आप जान जाएंगे कि जो ये फ्लाइट सस्पेंशन हो रहा है उसका कितना बड़ा नुकसान हो रहा है, क्योंकि कुवैत का टिकट अभी आज की तारीख में एक लाख से कम आपको नहीं मिलेगा। लेकिन अगर ये सस्पेंशन हट जाता, नॉर्मल कमर्शियल फ्लाइटों पर पाबंदी हट जाती, तो जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लगाई हुई है, तो निश्चित तौर पर फ्लाइट के टिकट भी बहुत सस्ते होते और बहुत सारी फ्लाइटों के ऑप्शन आपके लिए अवेलेबल होते। तो बहरहाल दोस्तों ये एक निराशाजनक खबर है। बहरहाल दोस्तों अभी भी कुछ लोगों के जहन में ये सवाल है कि डीजीसीए की तरफ से जो फ्लाइट की सस्पेंशन को, फ्लाइट की पाबंदी को आगे बढ़ाया गया, इकतीस अक्टूबर तक किया गया है, तो आने वाले दिनों में जो उनके टिकट हैं या जो वो यात्रा करने वाले हैं, क्या उस पर इसका असर होगा, क्या उनकी फ्लाइट सस्पेंड रहेंगी? तो बहरहाल दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है। जिन देशों के साथ में एयर बबल एग्रीमेंट के तहत फ्लाइटें चल रही हैं, स्पेशल फ्लाइटें चल रही हैं, वो सारी फ्लाइटें चलती रहेंगी, उस पर कोई असर नहीं होगा, आप आराम से आएंगे और जाएंगे। अगली अपडेट दोस्तों iata travel pass को लेकर है। तो 1 अक्टूबर से श्रीलंकन एयरलाइंस भी iata travel pass का ट्रायल करने जा रही है। दुनिया भर की एयरलाइंस iata travel pass को अपना रही हैं।
सऊदी एयरलाइंस से लेकर इंडिगो, इंडिगो से लेकर श्रीलंकन एयरलाइंस, श्रीलंकन एयरलाइंस से लेकर फ्लाई एमिरेट्स तक, तो दुनिया भर की बहुत सारी एयरलाइंस आईटा ट्रेवल पास को अपना रही हैं। क्योंकि आईटा ट्रेवल पास से फायदा ये होगा कि लोगों को आसानी होगी ट्रेवल करने में, उन्हें कई तरीके के एप्लीकेशन डाउनलोड करने से छुट्टी मिल जाएगी। साथ में ही आईटा ट्रेवल पास पर ही उनका डिजिटल पासपोर्ट होगा, उसके अलावा उनके वैक्सीनेशन का रिकॉर्ड होगा, उनके पीसीआर टेस्ट का रिकॉर्ड होगा और इसके अलावा उनके टिकट का भी रिकॉर्ड आईटा ट्रेवल पास पर ही होगा। जब वो एयरपोर्ट पर पहुंचेंगे और आईटा ट्रेवल पास दिखाएंगे तो उनको और किसी तरीके से अन्य पेपर दिखाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, उसके साथ में वो ट्रेवल कर सकते हैं। तो बहरहाल दोस्तों ये आईटा ट्रेवल पास को लेकर अपडेट हो गया। अगली बात करते हैं दोस्तों इंडिया सऊदी फ्लाइट को लेकर। तो इंडिया और सऊदी अरब के दरमियान फ्लाइट को लेकर दोस्तों अभी नई अपडेट कुछ नहीं आई है। जो भी लोग अभी इंडिया से सऊदी अरब के लिए डायरेक्ट ट्रेवल कर रहे हैं वो वही लोग हैं जो सऊदी अरब से ही वैक्सीन की दोनों डोज लगवा कर आए हैं। बाकी अगर आप इंडिया में वैक्सीन की दोनों डोज लगवा चुके हैं तो आप वाया दुबई होकर ही ट्रेवल करें, आपके लिए आसान होगा, बेहतर होगा और सस्ता भी पड़ेगा। आप अगर छुट्टी पर आए हैं तो भी वाया दुबई होकर जा सकते हैं। इसके अलावा अगर नए वीजा पर आप जाना चाहते हैं तो भी आप वाया दुबई होकर सऊदी अरब जा सकते हैं। बहरहाल दोस्तों आगे और कोई अपडेट होगी फ्लाइट और ट्रेवल को लेकर तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।